बिस्विल्ला रख्मारी रहीम असलालेकूम फ्रेंड्स रुक्साना की किचिन में स्वागत है आप लोगों का आज की हमारी रेसिपी ओरेंज मुए तो समर का सीजन आया हुआ है और ओरेंज तो भरपूर आए मार्किट में तो क्यों ना इसका फाइदा उठाया जाए और इ बिस्विल्ला रख्मानी रहीम यह चार से पांच मैंने लिम्बू ले लिए एक ग्लास में हम दालेंगे इस तरीके से और यह ओरेंज और इस तरीके से कट करके दालेंगे बहुत अच्छा टेस्ट आता इससे ऐसे दालने से अच्छा लग रहा है और दो टेबल इस्पून शक्कर पीसीवी शक्कर शक्कर को मैंने पीस ली थी देखिए इस तरीके से और थोड़े पुदीने के पत्ते इस तरीके से हम तोड़के इसमें शामिल करेंगे और हल्का सा नमक डालेंगे आप ब्लैक सॉल्ड भी डाल सकते हैं या वाइट वाला जो हम खाते हैं वो सॉल्ड भी डाल सकते हैं देखिए अब इसको हम बेलन की मदद से इस तरीके से देखों इसे करने गए इससे लिम्बू का औरेंज का पुदीने का सब फ्लेवर आ जाएगा इस तरीके से करने से इतनी बड़िया खुचबू आ रही है ना बहुत ही अच्छा लग रहा है थोड़ा आइस क्यूब हम इसमें शामिल करेंगे देखिए ठंडा ठंडा गर्मी आ रही है तो इस तरीके से आप बनाके पीजिए औरेंज में तो कितना विटे महिने ना आप जबू इसको बनाके पीजिएगा बहुत ही टेस्टी है और एनेटजी देगा यह आपको अब देखिए जूस मना ले दिसका तो यह इस पर हम शामिल करेंगे कितना एजी देखिए गर में हम और इंज भी बना सकते हैं जूस थोड़ा से पुदीने के पत्ते और शामिल करेंगे हम इसमें अब सोड़ा ले ली हूँ मैंने सोड़ा इसमें हम शामिल करेंगे यह देखिए फ्रेंड्स ओरेंज मोय तो बनके रेडी होगी आप लोगों ने देखा हमने किस तरीके से बनाया आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा अगर रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक करना शेयर करना सब्क्राइब करना और बेल आइकन जोड़ दबाना मिलते हैं नहीं रेसिपी के साथ में जब तक के लिए अल्ला आफीज